ओके, सो थमनेलो टाइटल देखे आपको पता ही चला होगा कि मैं किस फिल्म के बारे में बात कर रहा हूँ आज मैंने थेटर में देखी चुप और परसनली मैं इस फिल्म के लिए एक्साइटेड सिर्फ दो चीजों की वज़े से था एक तो उसका ट्रेलर अच्छा था इसलिए कुछ यूनिक कॉंसेट नहीं यूनिक स्टोरी लग रहे थी और सेकेंड चीज सी कि ये फिल्म जो है ये आर बालकीजी ने डिरेट की है आर बालकीजी की जो लास्ट चार पाच फिल्म है थी ना उसमें से जो मेरी पसंदिदा फिल्म सिर्फ दोई है चीनी कम और पा पैडमान मुझे ठीक ठाक लगी थी एक साइको किलर है जो ऐसे क्रिटिक्स को मार रहा है जो सही फिल्म को गलत फिल्म को सही रिव्यू देते है और इस केस पे जो ऑफिसर इन्वेसिकेशन कर रहे है ना उनका कैरेक्टर सनी देवल प्लेई कर रहे है और उनकी जो love interest है नीला उनका character श्रिया धन्वंतरी प्ले कर रही है अब देखे डैनी और नीला की love story का track एक side में चालो है एक side में सनी देवल के character का track चलो है और हमको पता है यह दोनों track आके एक point पर रुखेंगे और वही पर हमको हमारे film का conclusion मिलेगा अब देखे मेरे हिसाब से ना दो टाइब के thriller होते है एक thriller ऐसी होते है जिसमें audience जो होते है ना उन्हें पता होता है कि actual story में culprit कौन है और फिर वो ना film में वो जो hero और वो जो culprit है उन दोनों का जो cat mouse वाला chase चालू रहता है ना throughout the movie उसे enjoy करती है और second thriller उस type के होते है जहाँ पे audience को ना पता नहीं होता है कि actual culprit कौन है और जो cinema का main character है ना उस main character के साथ audience खुद discover करती है कि exactly इस film का conclusion क्या है तो ये वाली जो film है ना ये type 1 में आती है फिल्म में शुरुआत से ही आपको ऐसे hints दिये जाते है जिससे आपको बहुत easily बता चलता है कि यार killer कौन है और जो interval वाला point है ना उस point पे reveal हो जाता है कि ये जो killer है ये killer इस film में कौन है फिल्म की script ना बहुत अच्छी तरह के से लिखी गई है specially ये character की जो backstory है ना उसे बहुत अच्छी से लिखा गया है फिल्म सिब 2 गंटे 10 मिनिट की है फिल्म का screenplay बहुत ही अच्छी तरह के से लिखा गया है अब देखे दो गंटे की फिल्म है That doesn't mean की फिल्म शुरू होते ही वो pace पकड़ लेती है देखे कुछ stories ऐसी होती है जो बहुत ही slowly develop होती है ये फिल्म वही है इस फिल्म की जो character है जिस सरीके से story बहुत gradually धीरे धीरे आगे बढ़ती है और बहुत ही अच्छे subtle way में हमको final act तक लेके जाती है फिल्म में विशाल से ना की जो cinematography है वो बहुत अच्छी है मुंबई को बहुत अलगी frame से दिखाया गया है बहुत ही dark tone में दिखाया गया जो देखना बहुत ही interesting चीज है फिल्म में जो make-up और prostatic वाला department है ना उनको भी मैं extra credit देना चाहूंगा क्योंकि फिल्म का जिस सरीके का theme है ना उसके हिसाब से ना फिल्म में जो murder वाले scene है या जो dead bodies है ये सारी चीज है ना रियल दिखाने के लिए प्रॉसर्टी को वाला department में बहुत काम किया है और वो जो brutal aspect है ना फिल्म का वो intact रखने के लिए ये particular department का भी उतना ही हाथ है अब देखे आर बालकी का direction हम सबको पता है कितना अच्छा है मतलब अगर उनको अच्छी script मिल जाए ना तो उसको निचोड के वो एक अच्छा output आराम से निकाल लेते गुरुददजी की जो पुरानी फिल्मे है उनके जो गाने इस फिल्म में यूस किये गए है वो जिस तरीके से यूस किये गए है वो देखना बहुत इंट्रेस्टिंग है फिल्म के जो डायलोग है वो बहुत अच्छी तरगे से लिके गए है हर एक सीन को वो डायलोग जिस सरीगे से इस सीन वापलिमेंट करते हैなんか वो काभी ले तारीफ है फिल्म में जो परफॉर्मेंस है वो सबकी टॉप नौच है, सनी देओल का परफॉर्मंस बहुत ही सटल है, बहुत ही काम है, उसके बाद पूजाबट, I don't know उनकी एज क्या है, but that lady is like a fine wine man, श्रया धन्वंतरी, देखो इसके पहले ना मैंने उनको supporting role में बहुत देखा है, Scam 1992, Family Man season 1, लेकिन इस फिल्म में पह 3 best performances, अगर गीनी जाएगे ना, तो I'm pretty sure कि ये वाली performance उस लिस्ट में अपनी जगा बनाई लेगी, इतनी अच्छी performance है, फिल्म के जो राइटर्स है, उन्होंने जो गुरुदत और गुरुदत जी की जो फिल्म है, इनके reference, जिस सरीके से फिल्म में सेट किया है, जिस सरीके रिविल भी गुरुदत जी से related है, पुरी फिल्म में मुझे सिफ एक ही minus point लगा, कि cinema का final act अच्छा है, but the problem is final act में वो जो thrill वाला element है वो थोड़ा कम लगता है, so overall समब करने जाएंगे तो छूप एक well written film है, आरबाल की कि ये one of the best film रहेगी as a direct, and ये film आपको miss नहीं करनी च झाल झाल